narak chaturdashi यानी कि छोटी दीपावली या फिर रूप चौदस कहा जाता है इसे। कब है, किस दिन किस तारीख को है, कैसे पूजा करनी है, क्या शुभ मुहूर्त है, दिन रात में चौघड़िया मुहूर्त क्या है, क्या स्नान विधि है ताकि आपको रूप चौदस आपको अच्छे रूप के साथ नवाजे, और क्या इसकी पूजन विधि है, आज की इस वीडियो में सारी चीजें मैं आपको बताने वाली हूँ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल पर, जहां पर मैं आप लोगों के लिए लेकर आती हूं तीज त्योहार व्रत से जुड़ी काफी सारी वीडियोस, जिसमें कि आप पौराणिक कथाएं जान सकते हैं, प्रथा, मान्यताएं, पूजन विधि, पूजन सामग्री, इस तरीके की तमाम वीडियो आप जान सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं narak chaturdashi, रूप चौदस, छोटी दिवाली के बारे में। चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। शुरू करने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल पाए। दीपावली पांच दिन का त्योहार होता है जो धनतेरस से शुरू हो जाता है और पहला धनतेरस तो दूसरे नंबर पर आती है narak chaturdashi. ये इसको रूप चौदस या फिर काली चौदस भी कहते हैं। कृष्ण चतुर्दशी को मासिक शिवरात्रि भी कहते हैं। तो चलिए फिर जान लेते हैं शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और इस दिन क्या आप खास कर सकते हैं। पंचांग के अनुसार 3 नवंबर 2021 को सुबह नौ बजकर दो मिनट से चतुर्दशी तिथि शुरू हो जाएगी और 4 नवंबर 2021 को सुबह छह बज के तीन मिनट पर समाप्त होगी। पंचांग भेद के कारण तिथि में घटबढ़ हो सकती है और इसके कारण जो रूप चौदस या नरक चतुर्दशी है वो मनाई जा रही है 3 नवंबर को। शुभ मुहूर्त की बात करें तो अमृत काल है एक बज के पचपन मिनट से तीन बजकर बाईस मिनट तक। ब्रह्म मुहूर्त रहेगा पांच बज के दो मिनट से पांच बजकर पचास मिनट तक। विजय मुहूर्त होगा दोपहर में एक बज के तैंतीस मिनट से दो बज के सत्रह मिनट तक। गोधूली मुहूर्त शाम के पांच बज के पांच मिनट से पांच बज के उनतीस मिनट तक। शाहयान मुहूर्त जो होगा, संध्या मुहूर्त, वो होगा शाम को पांच बज के सोलह मिनट से छह बज के तैंतीस मिनट तक और निशिता मुहूर्त होगा रात्रि ग्यारह बज के सोलह मिनट से बारह बज के सात मिनट तक। दिन का चौघड़िया की बात करें तो लाभ जो होगा वो होगा सुबह छह बज के अड़तीस मिनट से आठ बजे तक। अमृत चौघड़िया आठ बज के नौ बज, आठ बजे से नौ बज के इक्कीस मिनट तक। शुभ चौघड़िया दस बज के तैंतालीस मिनट से बारह बज के चार मिनट तक। लाभ मुहूर्त होगा फिर से चार बज के आठ मिनट से पांच बज के तीस मिनट तक। इसी तरह से रात का चौघड़िया का टाइम भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं स्नान विधि, क्योंकि narak chaturdashi या रूप चौदस को आपको रूप की प्राप्ति होती है, तो इस दिन आप सूर्योदय से पूर्व उठकर स्नान करने का महत्व है। कहते हैं इससे रूप में निखार आ जाता है। स्नान के लिए कार्तिक अहोई अष्टमी के दिन एक तांबे के लोटे में जल भरकर रखा जाता है और उसे स्नान के जल में मिलाकर स्नान किया जाता है।
मान्यता के अनुसार ऐसा करने से नरक के भय से मुक्ति मिलती है। स्नान के दौरान तिल के तेल से शरीर की मालिश करें तो उसके बाद औषधीय पौधा अपामार्ग अर्थात चिरचिरा को सर के ऊपर से चारों ओर तीन बार घुमाने का भी प्रचलन है। स्नान के बाद दक्षिण दिशा की ओर हाथ जोड़कर यमराज से प्रार्थना करें और ऐसा करने से संपूर्ण वर्ष के पापों का नाश हो जाता है। narak chaturdashi पर क्या किया जाता है? इस दिन यमराज के लिए तेल का दिया घर के मुख्य द्वार से बाहर की ओर लगाया जाता है। इस दिन शाम के समय सभी देवताओं की पूजन के बाद तेल के दीपक जलाकर घर की चौखट के दोनों ओर घर के बाहर रखा जाता है। ऐसा करने से लक्ष्मी जी का घर में निवास हो जाता है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण की पूजा करने से सौंदर्य की प्राप्ति होती है और इस दिन निषेध काल यानी कि अर्धरात्रि के समय में घर से बेकार के सामान फेंक दिए जाते हैं, इससे दरिद्रता का नाश हो जाता है। इसकी पूजा विधि की अगर हम बात करें तो इस narak chaturdashi में यानी कि छोटी दीपावली पर छह देव की पूजा की जाती है। इस दिन यमराज, श्री कृष्ण, काली माता, भगवान शिव, रामदूत हनुमान और भगवान वामन की पूजा की जाती है। घर के ईशान कोण में ही पूजा करें। पूजा के समय मुंह ईशान, पूर्व या फिर उत्तर में होना चाहिए। पूजन के समय पंचदेव की स्थापना जरूर करें। सूर्यदेव, श्री कृष्ण, दुर्गा, शिव और विष्णु को पंचदेव कहा जाता है। इस दिन उपरोक्त जो छह देव हैं उनकी षोडशोपचार पूजा करनी चाहिए, यानी कि सोलह क्रियाओं से पूजा करें। पाद्य, अर्घ, आचमन, स्नान, वस्त्र, आभूषण, गंध, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य, आचमन, तांबुल, सत्वपाठ, तर्पण और नमस्कार। पूजन के अंत में सांगता सिद्धि के लिए भी दक्षिणा भी चढ़ाई जानी चाहिए। इसके बाद सभी के सामने धूप दीप जलाएं, फिर उनके मस्तक पर हल्दी, कुमकुम, चंदन और चावल लगाएं, फिर उन्हें हार और फूल चढ़ाएं। पूजन में अनामिका उंगली, जो कि छोटी उंगली के पास की यानी कि रिंग फिंगर से गंध, चंदन, अबीर, गुलाल, हल्दी लगानी चाहिए। इसी तरीके से षोडशोपचार की सभी सामग्री से पूजा करें। पूजा करते वक्त उनके मंत्र का भी आप लोगों को जाप करना चाहिए। पूजा करने के बाद प्रसाद या नैवेद्य यानी कि भोग चढ़ाएं। ध्यान रखें कि नमक, मिर्च और तेल का प्रयोग नैवेद्य में नहीं किया जाता। प्रत्येक पकवान पर तुलसी का एक पत्ता रखें तो आप कुछ मीठा चढ़ा दीजिए भोग में। अंत में उनकी आरती करके नैवेद्य चढ़ाकर पूजा का समापन किया जाता है। मुख्य पूजा के बाद अब मुख्य द्वार या आंगन में प्रदोष काल में दिए जलाए जाते हैं। एक दिया यम के नाम का भी जलाया जाता है और रात्रि में घर के सभी कोनों में भी दिए जलाए जाते हैं। तो ये थी दोस्तों आप लोग के लिए इन्फॉर्मेशन। narak chaturdashi कब है, पूजा मुहूर्त कब है, चौघड़िया मुहूर्त कब है, पूजन कैसे किया जाता है, क्या क्या आपको करना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे ऐसी ही और वीडियो के साथ। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही आप मुझे सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।